मुबारक हो दोस्तों, देश हित या फिर मित्र के हित में तीन रुपए और योगदान करने के लिए आप तैयार हो जाइए। जी हाँ दोस्तों, एक फरवरी को बजट पेश किया गया था, आम जनता को राहत देने वाला बजट, अमृत काल वाला बजट, मिडिल क्लास वालों की बल्ले बल्ले। निर्मला सीतारमन ने ऐसा बजट पेश किया कि जनता को समझ आए ना आए, लेकिन गोदी मीडिया को जरूर समझ आ गया कि बजट कितने फायदे हैं, बजट से आम जनता को जो है कितना फायदा होगा। इसीलिए तो एक दूसरे को बधाई दे रहे थे, लड्डू मिठाइयां बांट रहे थे, झूम रहे थे स्टूडियो में कि देखिए कितना अच्छा बजट पेश किया है मोदी काल में। मोदी का जो 2023 का जो आखिरी बजट है, 2023-24 का, उसमें उन्होंने इतना शानदार बजट पेश किया है। खुद प्रधानमंत्री मोदी आते हैं, देश को संबोधित करते हैं देश के नाम और कहते हैं कि ऐसा बजट हम पेश करने जा रहे हैं जिसका देश ही नहीं बल्कि दुनिया भी इंतजार कर रहा है। तो देखिए अब इंतजार की घड़ियां खत्म हो चुकी है, क्योंकि आम जनता पर किस तरीके का महंगाई का मार पड़ा है, वो भी तीन रुपए, वो साफ-साफ नजर आ रहा है। इस अमृत काल वाले बजट पर जोरों शोरों से किस तरीके की बधाइयां बीजेपी और गोदी मीडिया एक दूसरे को दे रहा था, वो सब आपने सोशल मीडिया पर देखा होगा दोस्तों। वैसे दोस्तों शब्द कितने भारी भरकम होते हैं ना, अमृत काल, अमृत महोत्सव, बस शब्द ही भारी भरकम होते हैं, एकदम चुने हुए। लेकिन अमृत काल में जो अमृत है उसके ही दाम बढ़ा दिए जा रहे हैं। अब सब खामोश है कि अमृत काल में देखिए किस तरीके से एक के बाद एक दाम जो है बढ़ाए जा रहे हैं अमृत के। दोस्तों एक बार फिर से अमूल ने तीन रुपए प्रति लीटर दूध के दामों में बढ़ोतरी कर दी है। अब आप इसे क्या समझेंगे? अब आप इसे ऐसा समझ सकते हैं कि ये देश हित के लिए है। अगर आपके जेब पर डाका पड़ रहा है तो अब आप ये मान लीजिए कि आप देश हित में योगदान कर रहे हैं। अब आपके लिए ये बजट और उसके बाद बजट के फायदे और नुकसान सब कुछ धीरे-धीरे क्लियर हो रहा है कि आम जनता पर कैसे राहत होगा या खून चूसने वाला आफत, वो सब कुछ क्लियर होता हुआ नजर आ रहा है। दोस्तों अमूल दूध ने आज यानी कि शुक्रवार से एक बहुत बड़ा ऐलान किया, एक बहुत बड़ी खुशखबरी जो है आप सभी को दी है। वो खुशखबरी ये है कि तीन रुपए प्रति लीटर महंगा हो गया है दूध। गुजरात का ये डेयरी प्रोडक्ट है, जहां पर इस पूरे डेयरी का जो सबसे बड़ी कंपनी है गुजरात में ही है। और गुजरात कहाँ है, कौन सा मॉडल कहलाता है, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि गुजरात को लेकर बहुत अच्छे अच्छी खबरें जो है बीते साल आपने देखी और वहां पर जीत जो है किस तरीके से ऐतिहासिक हुई है, उसी गुजरात की ये डेयरी है। और जहां पर इस डेयरी ने सीधे तौर पर नए साल के दूसरे महीने में एक नया सौगात दे दिया है। गुजरात डेयरी सहकारी अमूल की इस घोषणा के बाद अमूल गोल्ड की कीमत अब।
रुपए प्रति लीटर हो जाएगी। इसी तरीके से अन्य ब्रांड में भी बढ़ोतरी की गई है। अमूल ताज़ा अब चौवन रुपए प्रति लीटर, अमूल गाय का दूध छप्पन रुपए प्रति लीटर और अमूल ए टू भैंस का दूध अब सत्तर रुपए प्रति लीटर हो गया है। Gujarat cooperative milk marketing federation जो अमूल ब्रांड के तहत अपने डेयरी उत्पादों की मार्केटिंग करता है, अमूल ने पिछली बार अक्टूबर में अपने गोल्ड, ताज़ा और शक्ति दूध ब्रांडों की कीमतों में दो रुपए प्रति लीटर की वृद्धि की थी। मार्केटिंग फेडरेशन ने एक बयान जारी करते हुए कहा था कि हम आपको सूचित करना चाहते हैं कि अमूल पाउच दूध यानी कि सभी वेरिएंट की कीमत तीन फरवरी से बढ़ा दी गई है। कीमतों में वृद्धि दूध के संचालन और उत्पादन की कुल लागत में वृद्धि के कारण की गई है। अमूल ने यह भी कहा है कि अकेले मवेशियों के चारे की लागत बढ़कर लगभग 20 फीसदी हो गई है, इसलिए इस दाम में बढ़ोतरी की गई है। अमूल चूंकि दूध कारोबार में मार्केट लीडर है, इसलिए रेट बढ़ाने की शुरुआत वहीं से होती है। इसके बाद धीरे-धीरे अन्य राज्यों की दूध कंपनियां भी उसी क्रम में अपने रेट बढ़ा देती है। कंपनी के मुताबिक अब अमूल ताज़ा आधा लीटर का दूध सत्ताईस रुपए का मिलेगा, जबकि इसके एक लीटर पैकेट के लिए चौवन रुपए चुकाने होंगे। अमूल गोल्ड यानी कि फुल क्रीम वाला जो दूध आप खरीदते हैं, आधा किलो का पैकेट अब वो तैंतीस रुपए का हो जाएगा, यानी कि मिलने लगेगा, जबकि इसके एक लीटर के लिए रुपए चुकाने होंगे। अमूल गाय इसी तरीके से जो मैंने आपको कहा कि छप्पन रुपए जो है वो हो गया है, पहले जो था चौवन था लेकिन अब छप्पन हो गया है। तो इस प्रकार से सब सभी दूधों के जो दाम है वो बढ़ा दिए गए हैं। दोस्तों साल 2022 में भी, जी हाँ, साल 2022 में भी मार्च से लेकर अक्टूबर तक अमूल की ओर से प्रति लीटर दूध की कीमतों में इजाफा किया गया था। आपको याद दिला दूं कि 2022 अभी गुजरे हुआ ज्यादा दिन नहीं हुआ है, लेकिन उस वक्त नौ रुपए तक बढ़ा दिया गया था। लेकिन फिर 2023 में अचानक से तीन रुपए देश हित में योगदान के लिए अमूल ने घोषणा कर दिया है कि आपके जेबों पर बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार जो है वो कैसे तीन रुपए बढ़ा रही है वो आप सब जान ही चुके हैं। दोस्तों जैसे ही अमूल को लेकर खबर सामने आई कि अमूल ने तीन रुपए अचानक से बढ़ा दिए हैं, सोशल मीडिया पर यह खबर वायरल होनी शुरू हुई। उसके बाद ट्विटर पर मानो एक जंग सी छिड़ गई है। वो जंग कैसे छिड़ी है आपको तमाम ट्वीट्स में दिखाएंगे कि कैसे सरकार पर सवाल उठाए जा रहे हैं। सरकार पर ही नहीं बल्कि अडानी पर भी इसको लेकर जो है सवाल दागे जा रहे हैं। अदानी कनेक्शन भी इससे जोड़ा जा रहा है। तो अब आपको एक एक करके ट्वीट्स दिखाते हैं कि कैसे जो है लोग सोशल मीडिया पर अमूल के दाम बढ़ने को लेकर कैसे प्रतिक्रिया दे रहे हैं। तो सबसे पहले आप ये ट्वीट्स देखिए दोस्तों, निगार प्रवीण का जो है वो ट्वीट करते हुए लिखती हैं कि ये दूध कंपनियाँ रोज रोज दूध महँगा करती जा रही है, देश महँगाई में धंसता जा रहा है, क्यों ना महँगाई को अमृत से जोड़ दिया जाए। अमृत महँगाई, अमृत मिल्क, अमृत पेट्रोल, अमृत डीजल कैसा रहेगा? गोदी दलालों को भी कोई तकलीफ नहीं होगा, वो तो अभी भी फ्रॉड सेठ का बचाव कर रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि फ्रॉड सेठ किसके लिए संबोधित किया गया है, किस वे में कहा गया है। आगे कांग्रेस के नेता वो लिख रहे हैं श्रीनिवास की अमूल जो है वो सड़सठ रुपए लीटर हो गया है, क्या वित्त मंत्री दूध नहीं पीती हैं? तो इस तरीके से उन्होंने तंज कसा है। आगे देखिए एक और ट्वीट है मोहम्मद अनस का, वो ट्वीट करते हुए लिखते हैं कि आप सभी को अमूल दूध की कीमतों में हुए तीन रुपए लीटर के इजाफे की बहुत बहुत मुबारकबाद। यदि कोई मध्यम वर्गीय परिवार प्रतिदिन दो लीटर दूध की खपत करता है तो महीने में उसे मात्र एक सौ अस्सी रुपए ही ज्यादा देने हैं। देश के चौमुखी विकास हेतु मोदी जी हैं तो सब कुछ मुमकिन है। तो यहाँ पर इस तरीके से जो है लोग तंज मार रहे हैं। आगे देखिए सत्यम मिश्रा ये ट्वीट करते हुए लिख रहे हैं कि पाउच का दूध पीते हैं तो जेब ढीली करनी पड़ेगी। अमूल ने दूध के दामों में वृद्धि की है, यानी कि प्रति लीटर तीन रुपए की बढ़ोतरी कर दी गई है। आगे ममता त्रिपाठी जो है वो भी लिख रही हैं कि अमूल दूध का दाम तीन रुपए बढ़ा दिया गया है। आज ही सोचे थे कि अमूल दूध लाएँगे क्योंकि दूधिया आया नहीं, कोई नहीं, काली चाय पीने की आदत डालनी होगी अब। शुभांकर मिश्रा जो आज तक के पत्रकार है वो लिख रहे हैं कि अमूल ने फुल क्रीम दूध की कीमत तीन रुपए बढ़ा दी है। अब फुल क्रीम दूध सर तिरसठ रुपए की जगह सड़सठ रुपए में मिलेगा। बीते एक साल में कई बार इसके दाम बढ़ा दिए गए हैं। आगे देखिए बदोई वल्ला नाम के एक यूजर है, वो लिख रहे हैं कि गुजरात की दूध कंपनी अमूल ने तत्काल प्रभाव से दूध की कीमतों में एक बार फिर से बढ़ोतरी कर दी है। फुल क्रीम वाले दूध की कीमत अब तिरसठ से बढ़ाकर सड़सठ रुपए लीटर कर दी गई है। पाउच वाले हर तरह के दूध की कीमतों में समान बढ़ोतरी हुई है। इससे पहले पिछले साल मार्च और अक्टूबर में भी दूध के दाम बढ़ाए गए थे। रणविजय सिंह ने भी ट्वीट करते हुए लिखा है कि मुबारक हो, अमूल दूध के तीन रुपए दाम बढ़ा दिए गए हैं। तो इस तरीके से तमाम यूजर्स जो हैं दूध के दाम पर अपनी अपनी प्रतिक्रिया लिखते हुए नजर आ रहे हैं और कह रहे हैं कि कैसे जो है अमृत काल में लोगों के ऊपर अमृत ही अमृत बरस रहा है।
अब लगा था कि 2023 में आम जनता को थोड़ा राहत मिलेगा, थोड़ा रिलीफ मिलेगा, क्योंकि महंगाई किस कदर बढ़ी हुई है दोस्तों, ये किसी से छुपा नहीं है। हर एक आम जनता जानता है कि उसकी जेब पर कैसे डाके पड़ रहे हैं, कैसे जो है महंगाई की मार पड़ रही है। लेकिन फिर से एक बार महंगाई की मार ने दस्तक दे दी है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ The Nation को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।